नए दर्शक का पहला बज़ट पेश करते हुए वित्मंतर निर्मला सीता रमन ने कहा कि हमारी सरकार किसानों की आये 2022 तक दोगना करने के लेकर प्रतिबद्ध है किसानों के लिए नए बज़ार को खोलने की जरूरत है तकि उनकी आये को बढ़ाया जा सकी किसानों के लिए वित्मंतर ने अपने बज़ट भासन में 16 सूतरी योजना का एलान किया बजट में किसानों के लिए फोकस करते हुए वित मंतरी ने कहा कि हमारी सरकार की ओर से किसानों के लिए कई बड़ी योजनाओं को लागू किया गया है सरकार की ओर से क्रसी विकास योजना को लागू किया गया है प्रधान मंतरी फसल बेमा योजना के तहट करोडों किसानों को फाइदा पहुचाया गया है किसानों के लिए बजट में 16 सूतरी योजना नमबर एक Agriculture Land Leasing Act 2016 Produced Life Stock Act 2017 Services Facilitation 2018 को राजे सरकार उद्वारा लागू करवाना नमबर दो पानी की कमी को देखते हुए 100 जिलों में पानी की विवस्था के लिए बड़ी योजना चलाए जाएगी ताकि किसानों को पानी की दिक्कत ना है नमबर तीन PM कुसम इसकीम के जरिए किसानों के पंप को सोलर पंप से जोड़ा जाएगा इसमें 20 लाग किसानों को योजना से जोड़ा जाएगा इसके अलावा 15 लाग किसानों के गेड़ पंप को भी सोलर से जोड़ा जाएगा नमबर चार उरवर्ता बढ़ाने पर फोकस रखा जाएगा और इसलिए रसायनिक खादों के इस्तमाल को कम किया जाएगा रसायनिक खादों का संतुलित इस्तमाल करने को लेकर जानकारी दी जाएगी नमबर पाँच देश में मौझूद वेरहाउस कोल्ड श्टोरेज को नाबाड अपने अंडर मिलेगा और नए तरीके से इसे डैल अप किया जाएगा देश में और भी वेरहाउस कोल्ड श्टोरेज बनाए जाएगे इसके लिए पी-पी-पी मॉडल अपनाया जाएगा नमबर छे महिला किसानों के लिए धन्य लक्ष्मी योजना का एलान किया गया जिसके तहट बीज से जुड़ी योजनाओं में महिलाओं को मुख्य रूप से जोड़ा जाएगा नमबर साथ दूद, मांस, मचली समेच जल्द खराब होने वाली चीजों को खराब होने से बचाने के लिए वातानुकुलित किसान रेल कोच चलाए जाएगे नमबर आट क्रसी उडान योजना को सुरू किया जाएगा इंटरनेशनल और नैसनल रूट पर इस योजना को सुरू किया जाएगा नमबर नौ बागवानी क्षेत्र में सुधार में बात कही बागवानी के किसानों के लिए जिला इस्तर पर योजना लाई जाएगी बागवानी क्षेत्र में 311 मिलियन मिट्रिक टन की वर्तमान में पैदावार है और अब इसके बेहतर विपनन निर्यात के लिए एक उत्पाद एक जिले की विवस्था होगी नमबर दस एक उकरत क्रेशिव प्रणाली मधुमक्खी पालन पर जोर होगा नमबर ग्यारा किसान क्रेडिट कार्ड योजना को 2021 के लिए बढ़ाया जाएगा नमबर बारा दूद के प्रोडक्शन को दोगुना करने के लिए सरकार की ओर से योजना चलाए जाएगी दोजार पत्चिस तक डुग्द उत्पादन दुगना करने का लक्षे है नमबर तेहरा मंदेगा के तहट चारा घार को जोड़ दिया जाएगा नमबर चौदा ब्लू एकोनामिक के जरिये मचली पालन को बढ़ावा दिया जाएगा और फिश प्रोसेसिंग को बढ़ावा दिया जाएगा नमबर पंद्रा यूवा और मतस्य विस्तार पर भी काम किया जाएगा 3077 सागर मित्र बनाये जाएगे जिससे तटवरती इलाकों के यूवाओं को रोजगार मिलेगा नमबर 16 किसानों को दी जाने वाली मदद को दिन दयाल यूजना के तहट बढ़ाया जाएगा जीरो बटन नैचरल फार्मिंग को भी मजबूत कर किसानों को प्रेरित करेंगे दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही सबस्क्राइब कीजिए हमारा चैनल देशो दुनिया से जुड़ी अन्या खबरों के लिए